देखिए, मैं आपको एक बात बता दूं कि आज आपका CTET का रिजल्ट निकल कर आ गया है और आपके मन में कहीं ना कहीं चल रहा है कि BPSC के फॉर्म को हम लोग कितने नंबर पे भर सकते हैं। तो ज़्यादा आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आराम से आप मेरी बातों को समझिए। CTET जो आपका होता है, CTET ऐसे क्वालिफाई कितने नंबर पे कहलाता है, तो ये आपका एग्जाम होता है 150 नंबर का और 60 परसेंट अर्थात 90 नंबर पे आप CTET क्वालिफाई कर कहलाते हैं। परंतु अपने बिहार में अभी आपका क्या है, तो आपके बिहार में अभी आपका BPSC का फॉर्म आया हुआ है और BPSC के फॉर्म को आप लोग भर रहे हैं। BPSC three three point zero form को आपको भरना है और आपके मन में एक प्रकार का चिंता है कि इस फॉर्म को कौन कितने नंबर वाले भर सकते हैं, CTET में कितना score होता कि हम लोग भर सकते हैं। सबसे पहला बात मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि इस फॉर्म को भरने के लिए मैं सबसे पहले यहाँ पे आपका जनरल जनरल में जो हमारे मेल वाले मित्र हों या ईडब्ल्यूएस वाले भी हों, दोनों को मैं ध्यान से सुनिएगा। जनरल मेल ये जो है इनका 90 नंबर होना चाहिए। कितना नंबर होना चाहिए? 90 नंबर होना चाहिए। जनरल मेल को छोड़कर, जनरल मेल को छोड़कर ओबीसी आप होइए या फिर आप जनरल में फीमेल होइए या फिर आपका एससी और एसटी में मुझे कंफ्यूजन रहता है, जो कि आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। ठीक, इस यहाँ पे कितना नंबर चाहिए, तो यहाँ पे आपको बेरासी नंबर चाहिए। ओबीसी में आप मेल होइए या फीमेल होइए उससे कोई मतलब नहीं है। बेरासी से अगर आपका ऊपर है, बेरासी से अगर आपका ऊपर है तो आप BPSC के फॉर्म को फिल कर सकते हैं, राइट। यही आपको दो बात ध्यान में रखने की आवश्यकता है कि जनरल में या ईडब्ल्यूएस में आप मेल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, पुरुष हैं, तो आपका 90 नंबर होना चाहिए। उसके अलावा ओबीसी से मेल होइए या फीमेल होइए, जनरल का फीमेल होइए, आपका बेरासी नंबर आ रहा है या बेरासी से ऊपर आ रहा है तो आप BPSC के फॉर्म को आराम से फिल कर सकते हैं। अपने पढ़ाई में लग जाइए, अपने तैयारी में लग जाइए, राइट। चलिए, बहुत बढ़िया।